Hello, good evening everyone. आइए हम लोग इस वीडियो में exercise 7.3 class 9th mathematics को पूरा सॉल्व करते हैं और इस वीडियो में पूरी एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। ठीक है, अगर आपको ये एक्सरसाइज नहीं आती तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और आप 100% सारे क्वेश्चन सीख जाएंगे। ठीक है, तो मैं पहला क्वेश्चन पढ़ता हूँ। पहला क्वेश्चन है कि triangle ABC and triangle DBC are two isosceles triangles on the same base BC and vertices A and D are on the same side of BC. If AD is extended to intersect BC at P, then show that. ये चार चीज़ें आपको शो करनी है। क्या क्या कि triangle ABD is, uh, congruent to triangle ACD, ठीक है ना, और दूसरा है triangle ABP is congruent to triangle ACP, और तीसरे में दे रखा है कि AP जो है वो बाइसेक्ट करता है किसको, किसको बाइसेक्ट करता है, एंगल ए और as well as angle D को करता है। और लास्ट में आपको प्रूफ करना है कि AP is the perpendicular bisector of BC। ठीक है, तो देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन और बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो स्टार्ट करें। तो सबसे पहले प्रूफ हेडिंग लगा लीजिए आप लोग और आइए करते हैं इसको। तो देखो पहले क्या करते हैं, जिन दो ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट दिखाना हो उन ट्रायंगल्स को इस तरीके से लिख लेते हैं। कैसे कि इन ट्रायंगल हमें दिखाना ABD, तो हम लिख देंगे ट्रायंगल ABD, और दूसरा एंड ट्रायंगल कौन सा, ACD। जो दो ट्रायंगल्स आपको कॉन्ग्रुएंट दिखाने हैं उनको इस तरीके से एंड लगा के लिख लीजिए। ठीक है, आइए पहले ढूंढते हैं इसको। तो देखो ABD कहाँ है, ABD ये वाले ट्रायंगल की बात कर रहे हैं और ACD में इस वाले ट्रायंगल की बात कर रहा है। ठीक है, आइए समझते हैं। तो इन दोनों, अगर इन दोनों ट्रायंगल्स में देखें तो जो AB है ना वो AC के इक्वल दे रखा है। क्यों? क्योंकि ABC isosceles है और isosceles की दो साइड इक्वल होती हैं। तो AB equal to कितना दे रखा है, AC। पहला रीजन तो ये हो गया। दूसरा, जो ये जो दूसरा ट्रायंगल दे रखा है ना BCD है ना, इसमें ये भी isosceles है, तो यहाँ से BD equals to कितना हो जाएगा, CD हो जाएगा। पक्का श्योर ना। अच्छा, तीसरी चीज देखो AD जो है ना, AD ये कॉमन है, तो देखो AB equal to AC है, BD equals to CD है और AD कैसा है, कॉमन है। तो तीनों साइड इक्वल हैं इन दोनों ट्रायंगल्स की, इसलिए triple S congruence rule of congruency से हम कर देंगे। ठीक है ना, क्या कि ये दोनों ट्रायंगल्स कैसे हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट। समझ में आया आपको? एक बार और समझिए कि इन दोनों ट्रायंगल्स में AB AC के इक्वल है, BD CD के इक्वल है और AD कैसा है, कॉमन है। ठीक है ना, इस वजह से triple S criterion of congruence ये दोनों ट्रायंगल्स कैसे हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। मुझे उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अपने आप करोगे?
पक्का करो, मेरे सामने करो अभी, ठीक है। तो आ जाओ, क्या लिखोगे कि A B equals to A C, ये कैसा है, दिस इज व्हाट गिवन, ठीक है। मेरे पास जगह थोड़ा कम है, मैं इसी के आगे लिख देता हूँ जो आप यहाँ लिखेंगे। दूसरे नंबर पर क्या लिख दो, ये बी डी और इक्वल्स टू क्या, सी डी, ये कैसा है, ये भी गिवन है, ठीक है ना। अगली बात, अगली बात में क्या लिखोगे, ए डी इक्वल्स टू कितना, ए डी, और ये कैसा है, दिस इज कॉमन साइड। तो कौन सा क्राइटेरियन लगा दिया, by triple S congruence rule triangle A B D is congruent to triangle A C D, ठीक है। मुझे उम्मीद है ये आपको सौ परसेंट समझ में आ गया होगा, ठीक है, पक्का। और अगर ना समझ में आया तो प्लीज़ कमेंट करिएगा, हम आपको फिर से वीडियो बना के समझा देंगे, ठीक है, पक्का। चलिए आइए, तो अगर ये ट्रायंगल इसके कॉन्ग्रुएंट है तो यहाँ से एक चीज़ नोट करने वाली मिलेगी आपको कि सी पी सी टी सी वाला एंगल जो है इस वाले के इक्वल लिख लीजिए। क्यों? क्योंकि ए पी जो है ना वो ए को बाइसेक्ट करती है और डी को भी करती है, तो ए को मैंने बाइसेक्ट करा लिया, तो यहाँ से मिल जाएगा by C P C T. C P C T का full form corresponding parts of congruent triangles, और कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है ना। तो क्या मिल जाएगा, angle one equals to angle two मिल जाएगा, and this is what equation one, और ये इक्वेशन वन हो गया, ठीक है। आगे बढ़े, पहला पार्ट हमारा हो चुका है। देखिए आइए सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट में जो दो ट्रायंगल्स हमें कॉन्ग्रुएंट करने, करने हैं उनको लिख लेते हैं। आइए, तो हमें करने हैं triangle A B P and triangle A C P. तो जो दो ट्रायंगल्स हमें कॉन्ग्रुएंट करने हैं, ठीक है ना, उनको पहले तो देखना होता है। तो देखो A B P, A B P और ए सी पी, ये दोनों ट्रायंगल्स देखिए और आपको क्या दिखाई देगा इनमें, आपको ए बी जो है वो ए सी के इक्वल पक्का दे ही रखा है, तो ये दिख जाएगा, ठीक है। दूसरे नंबर पे क्या कर लीजिए, कॉमा लगा के मैं लिख रहा हूँ, angle one equals to angle two लिख लीजिए और इसमें लिख दीजिए बाई इक्वेशन वन लिख लो चाहे तो, और चाहे तो आप ऐसे भी लिख सकते हो प्रूफ्ड अबव, ठीक है, डन। अगली बात करें, अगली बात कर लिख लीजिए ए पी और equals to A P, this is what common side. ये कैसा साइड है, ये कॉमन साइड है, ठीक है ना, पक्का। तो यहाँ से क्या मिला, यहाँ से by S A S congruence rule triangle कौन सा, ए बी पी कॉन्ग्रुएंट मिल गया ट्रायंगल ए सी पी के, ठीक है। तो यहाँ से भी कुछ बाई सी पी सी टी से लिख लेते हैं, बाई सी पी सी टी से हम प्रूफ कर लेते हैं क्या चीज़, यहाँ से मिल जाएगा बी पी और equals to what C P, ठीक है, इसकी भी ज़रूरत पड़ेगी, इसको हमने दो इक्वेशन डाल दिया, ठीक है। थर्ड पार्ट में क्या करना है, थर्ड पार्ट में क्या करना है, हमें दिखाना है जो ए पी है ना वो ए को और डी को बाइसेक्ट करता है। तो ए को तो मैंने इक्वेशन वन में करा लिया है, डी को और आप करा लीजिए। तो डी को ये वाला एंगल जो है थ्री है ना, ये फोर के इक्वल दिखाने के लिए इन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट दिखा लीजिए आप, ठीक है ना। तो देखो नाउ इन ट्रायंगल किसमें B P D and triangle C P D, देखो क्या दे रखा है इनमें, इनमें दे रखा है बी डी और इक्वल्स टू सी डी, ठीक है। ये कैसा है, ये है गिवन पक्का। फिर B P equals to C P, ये हो गया बाय इक्वेशन टू या प्रूव्ड अब, कुछ भी आप लिख सकते हो। तीसरे नंबर पर लिख दो D P equals to D P, D P तो आप लोग जानते होंगे, हाँ ये वो व्हाट्सएप वाली डी पी नहीं है, ठीक है, ये साइड डी पी है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। दिस इज व्हाट कॉमन, ठीक है। तो कौन सा criterion, by triple S, triple S criterion of congruency, मैंने डॉट डॉट लिख दिया, ये आपके ट्रायंगल हो जाएंगे B P D is congruent to triangle C P D, ठीक है। यहाँ से मिल जाएगा by C P C T angle three equals to angle four मिल जाएगा, ठीक है। This is equation three. And अगली बात, एंगल जो है इसका भी नाम लिख लीजिए, इसका इसको फाइव लिख लीजिए और इसको क्या लिख लीजिए, सिक्स लिख लीजिए। एंड एंगल फाइव और इक्वल्स टू एंगल कितना हो जाएगा, सिक्स। ये भी कैसे हो जाएगा, सी पी सी टी से हो जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई आपको। चलें आगे बढ़े। अब देखो ये जो P पॉइंट है ना, BC तो स्ट्रेट लाइन है, तो एंगल फाइव प्लस एंगल सिक्स की दोनों का सम कितना होगा पता है आपको? तो लीनियर पे लगा देंगे, बाय लीनियर पेयर क्या करेंगे, और इन दोनों का कितना मान लो, एक्स मान लो, लेट कितना मान लो, एक्स मान लो। तो यहाँ यहाँ कर दूँ इधर, चलो यहाँ इतनी जगह में कर लेते हैं, ठीक है। आइए, तो क्या मिल जाएगा यहाँ से, angle five plus angle six equals to कितना, वन एट्टी डिग्री, ठीक है। तो ये एक्स लिया और ये भी हमने एक्स लिया, तो ये कितना हो जाएगा, वन एट्टी डिग्री। तो यहाँ से टू एक्स इक्वल्स टू कितना, वन एट्टी डिग्री, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा कितना, नाइन्टी डिग्री। तो दिस इम्प्लाइज एंगल फाइव और एंगल सिक्स दोनों कैसे हो गए, नाइन्टी डिग्री हो गए, ठीक है ना, पक्का श्योर, इतनी बात समझ में आ गई। तो यहाँ से इसको इक्वेशन चाहो तो आप इक्वेशन कौन सा डाल दो, पाँच डाल दो। अब देखो इक्वेशन वन और थ्री मिलकर ये बताते हैं कि जो AP है ना वो एंगल ए और एंगल D को बाइसेक्ट करता है, ठीक है। और जो इक्वेशन कौन सा, इक्वेशन जो टू है और जो इक्वेशन फाइव है, देखो गौर से देखना, इक्वेशन टू और फाइव ये बताते हैं ये perpendicular bisector हैं। देखो ये जो इक्वेशन टू है ये कहता है ये बाइसेक्टर है, और जो इक्वेशन फाइव है वो कहता है परपेंडिकुलर है। तो ओवरऑल परपेंडिकुलर भी है और बाइसेक्टर भी है, तो ये हो जाएगा क्या, perpendicular bisector, ठीक है ना, पक्का। अगला क्वेश्चन करें, ठीक है, पूरी एक्सरसाइज करनी है हमें। तो आइए अगला क्वेश्चन हमने लिख रखा है, आप लोग एकदम दूसरा क्वेश्चन पढ़िए और आइए करते हैं। क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है कि AD is an altitude of an isosceles triangle ABC in which AB equals to AC, then show that AD bisects BC and AD bisects angle A. ठीक है, देखो कितना आसान क्वेश्चन है। देखो हमें क्या दे रखा है, एक isosceles triangle दे रखा है। आइसोसेलिस है तो इसकी दो साइड कैसी है, इक्वल है, और दे भी रखे हैं AB equal to AC। अच्छा, ऑल्टीट्यूड दे रखा है तो मतलब ये 90 डिग्री तो ये भी 90 डिग्री हो जाएगा, इतनी बात समझते हैं आप। अच्छा, ये जो AD है ना, ये AD कैसा है, कॉमन है, दोनों में है, समझ पा रहे हैं आप। तो क्या करो, इस ट्रायंगल को इसके कॉन्ग्रुएंट दिखा लो। अगर ये ट्रायंगल इसके कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा तो 100% ये वाला एंगल, ये थ्री इस वाले एंगल फोर के इक्वल हो जाएगा, तो यहाँ से ये इसको बाइसेक्ट कर जाएगा एंगल ए को। अच्छा, अगर ये ट्रायंगल इसके कॉन्ग्रुएंट भी है, ठीक है ना, कॉन्ग्रुएंट तो हम दिखा ही रहे हैं सबसे पहले, तो ये इसको बाइसेक्ट भी कर जाएगा इसको। तो एक ही बार करने से, ठीक है ना, दो दो काम हो जाएंगे हमारे, ठीक है। तो आइए प्रूफ करते हैं इसका। तो इन दो ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट ले लीजिए, किनको किनको, in triangle A B D and triangle A C D, ठीक है। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा, यहाँ से मिलेगा A B equals to A C, this is what given, ठीक है। RHS लगाऊंगा तो ऐसा कर रहा हूँ, angle one equals to angle two पहले लिख लेता हूँ, क्योंकि ऑर्डर में लिखूंगा ईच 90 डिग्री, ठीक है। अच्छा, तीसरी साइड में लिख दो A D equals to A D, ये कैसा है, this is common, ठीक है, डन। तो यहाँ से क्या मिल जाएगा, by RHS congruence rule क्या मिलेगा कि triangle ABD is congruent to triangle ACD, है ना। तो this implies by CPCT क्या सी पी सी डी से मिलेगा कि एंगल जो थ्री है ना वो एंगल फोर के इक्वल है, एंड जो बी डी है ना वो किसके इक्वल है, सी डी के इक्वल है। और यही हमें प्रूफ करना है। पहले पार्ट में हमें ये प्रूफ करना था कि ये इसको बाइसेक्ट करता है, और दूसरे पार्ट में ये प्रूफ करना था कि ये एंगल थ्री जो है वो फोर के इक्वल है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको सौ परसेंट समझ में आ गया होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन था। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड करें हम लोग, पक्का रेडी, एकदम तैयार हो? चलो आ जाओ। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नहीं छोड़ सकते। हाफ ईयरली के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट और एनुअल के लिए हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो क्वेश्चन मैं पढ़ता हूँ कि two sides A B, B C and median A M. देखो कह रहा है ए बी और पूरे का पूरा बी सी, पूरा बी सी, ठीक है, और मीडियन ए, मीडियन कौन सा है, ए एम, ये of triangle A B C are respectively equal to P Q, ये पी क्यू के इक्वल दे रखा है, और ये वाला इसके इक्वल क्यू आर के इक्वल दे रखा है, और ये किसके इक्वल दे रखा, पी एन के इक्वल दे रखा है। ठीक है, तो हमें दो चीज़ें प्रूव करनी है, कौन कौन सा, triangle A B M, A B M ये वाले ट्रायंगल इस वाले के कॉन्ग्रुएंट करना है। ठीक है, तो देखो कितना आसान है, बहुत आसान चीज़ है और आप आसानी से कर सकते हो। तो देखो ये साइड इसके इक्वल है और ये साइड इसके इक्वल है, क्या करो कि इसकी हाफ जो है वो इसके हाफ के इक्वल मिल जाए तो काम बन जाएगा। अच्छा ये मीडियन है तो ये मिड पॉइंट हो जाएगा, क्या हो जाएगा, मिड पॉइंट हो जाएगा। समझ पा रहे हैं आप? तो आपको दे क्या रखा है, in the question you are given, we are given, हमें दिया गया है क्या, दैट जो बी सी है ना, बी सी वो किसके इक्वल है, क्यू आर के इक्वल है। तो दोनों में क्या करो, वन बाई टू से डिवाइड कर दो, तो one by two B C equals to one by two Q R हो जाएगा। ठीक है, अच्छा बी सी के आधे को, बी सी के हाफ को क्या कह सकते हो, बी एम कह सकते हो आप, क्या कह सकते हो, बी एम, और यहाँ से इसको क्या कह सकते हो, क्यू एन कह सकते हो। इसको इक्वेशन वन डाल दिए, इसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी अभी, ठीक है ना, क्लियर। अभी दो ट्रायंगल जिनको कॉन्ग्रुएंट दिखाना है उनको ले लेते हैं। तो आइए, now in triangle A B M and triangle P Q N, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, शुरू करूँ मैं, तो ए बी इक्वल्स टू हो जाएगा P Q, this is given, यहाँ से हो जाएगा A M equals to P N, this is also given. तीसरे नंबर पर हो जाएगा B M equal to Q N, this is what by equation one. आप यहाँ पे प्रूफ्ड एबव भी लिख सकते हो, ठीक है ना। तो भाई कौन सा रूल, एस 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 मतलब triple S, congruence rule triangle A B M is congruent to triangle P Q N, ठीक है ना। बाई सी पी सी टी से, बाई सी पी सी टी से आपको मिल जाएगा angle B equals to angle Q। इसकी ज़रूरत पड़ेगी किसमें, सेकंड पार्ट में, ठीक है। तो पहला पार्ट प्रूफ भी हो गया और सेकंड पार्ट की व्यवस्था भी हमने कर ली है। आइए सेकंड पार्ट को प्रूफ कर देते हैं कि सेकंड पार्ट हेडिंग लगा दीजिए, यहाँ पे फर्स्ट पार्ट लगा दीजिए और नाउ लिखेंगे नाउ इन ट्रायंगल कौन सा वाला है, ABC एंड ट्रायंगल कौन सा, PQR। मैंने इसी लिख, लिख दिया, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो आ जाओ इनको कर देते हैं कट से। तो ए बी इक्वल्स टू कितना, PQ, ये कैसा है, ये है हमारा गिवन। दूसरे नंबर लिख लो B M equals, sorry angle B, angle B equals to angle Q, ये है बाई इक्वेशन 2, ठीक है। तीसरे नंबर पे क्या लिख दो, तीसरे नंबर पे लिख दो आप BC और इक्वल्स टू QR, ये कैसा है, दिस इज ऑल्सो गिवन, ये भी कैसा है, गिवन है। बाई कौन सा क्राइटेरिया लगाओगे आप, बाई लगा दो, by S A S congruence rule, ये दोनों ट्रायंगल कैसे हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। और आइए इस वीडियो में हम लोग अगला क्वेश्चन भी करते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं, दो क्वेश्चन और बचे उनको भी लगा देते हैं और अभी हमारा ये पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो क्वेश्चन दे रखा है हमें, हमें क्वेश्चन दे रखा है क्या, क्वेश्चन दे रखा है BE and CF are equal altitudes of a triangle ABC, using RHS congruence rule prove that triangle ABC is an isosceles triangle, ठीक है। तो देखो ये जो है ऑल्टीट्यूड दे रखा है वन इक्वल्स टू टू, अच्छा BE और CF इक्वल है, तो ये जो चीज़ दे रखी है ना BE और ये इक्वल दे रखा है CF के, ठीक है। आप अगर देखेंगे तो आपको BC कॉमन दिखाई देगी इन दोनों ट्रायंगल्स में, ठीक है। तो आइए करते हैं, शुरू करते हैं। तो इन ट्रायंगल, इन ट्रायंगल कौन से ट्रायंगल लेंगे, तो in triangle B C E, B C E इस वाले ट्रायंगल में, and triangle C B F, C B F, C B F, ठीक है। क्या हो जाएगा, angle one equals to angle कितना टू, रीजन ईच 90 डिग्री। अगले नंबर पर लिखिए BC equals to C B, this is what common, ये कैसी है, कॉमन है। तीसरे नंबर पर लिख दीजिए, क्या लिखेंगे आप, तीसरे नंबर पे लिखेंगे कि BE इक्वल्स टू कितना, CF। ये कैसा है, ये गिवन है। तो कौन सा criterion, by RHS congruence, congruence rule triangle BCE is congruent to triangle B C B F, ठीक है। बाय CPCT से क्या मिल जाएगा, angle C equals to angle B मिल जाएगा। और अगर दो एंगल्स इक्वल हैं किसी ट्रायंगल में तो इसके अपोजिट साइड भी इक्वल होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ से सी के अपोजिट में कौन है, ए बी है, और इसके बी के अपोजिट में कौन है, AC है। और अगर किसी ट्रायंगल के अंदर अगर दो साइड इक्वल होती हैं तो ट्रायंगल कैसा होता है, isosceles होता है, ठीक है। डन। लास्ट क्वेश्चन पे करते हैं। आइए लास्ट क्वेश्चन है कि triangle ABC is an isosceles triangle with AB equals to AC। जो AB है ना वो इस AC के इक्वल दे रखा है, ठीक है, पक्का। आगे देखिए क्या दे रखा है, और कह रहा है draw AP perpendicular to BC। तो AP है ना वो इसको इसके परपेंडिकुलर बनाएगा, तो वन इक्वल्स टू टू लिख लीजिए, पक्का श्योर। तो आपसे कह रहा है कि एंगल बी को एंगल सी के इक्वल दिखाओ, तो क्या करेंगे, RHS से दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करेंगे और बाय CPCT से बी एंगल सी के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो आइए प्रूफ करते हैं। तो question is in triangle ABP and triangle ACP, ACP क्या मिलेगा, angle 1 equals to angle 2 मिलेगा। This is what each 90 degree. After that आपको क्या दे रखा है, AB equals to AC, this is what given, ठीक है। और तीसरे नंबर पे AP और इक्वल्स टू कितना, AP। ये कैसा है, कॉमन है, कैसा है, कॉमन है। ये कैसा हो गया, बाई कौन सा क्राइटेरियन, RHS rule क्या बनेगा, triangle ABP is congruent to triangle ACP। तो बाई CPCT मिलेगा क्या, angle B equals to angle C, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये सारे क्वेश्चंस बहुत आसानी से समझ में आ गए होंगे। और अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ गए हैं तो प्लीज़ ये वीडियो एक भी बच्चे से बचना नहीं चाहिए, समझ रहे हो। जो भी बच्चा नाइन्थ क्लास में पढ़ता है सबके पास पहुंचना चाहिए, वो देखे या ना देखे, सबके पास पहुंचना चाहिए। और अगर ये वीडियो आप लोगों ने बहुत अच्छे से शेयर किया, ठीक है ना, तो अगली एक्सरसाइज के लिए तैयार हो जाइए। आप जो भी एक्सरसाइज आपको नहीं आती है पूरी की पूरी एक्सरसाइज एक ही वीडियो में आपको समझाएंगे, ठीक है, पक्का श्योर, प्रॉमिस ना।
ठीक है, समझ में आ रहा है ना? हाँ, तो मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। Thank you so much everyone for watching the video. बस वीडियो को लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को अगर अभी तक नहीं करा है, ठीक है, और आगे शेयर करते रहिए। शेयर करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, और आप पूरा वीडियो देखिए, ठीक है ना, पक्का। तो good bye everyone, thank you so much.